Hello, welcome to Balaji education point. Basically आज का जो टॉपिक रहने वाला है गाइस, आपके सिलेबस के अंदर एक टॉपिक है that is known as education policies of India. ठीक है, अब एजुकेशन पॉलिसीज लिखने में तो देखो छोटा सा है, लेकिन ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है। बेसिकली कुछ समय तक पहले ये टॉपिक कवर होता था यूपीएससी के अंदर, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम के अंदर, यूजीसी के फर्स्ट पेपर के अंदर, ठीक है, या फिर आपने ये पढ़ा होगा बीएड के अंदर, अगर आपने अच्छे से बीएड किया, सिर्फ डिग्री लेने के लिए बीएड नहीं करी। Education policies of India at present, हमारी एजुकेशन पॉलिसीज का करंट सिनेरियो क्या है, and acts related to the education. Acts related to the education का मतलब क्या है कि इस समय शिक्षा के लिए कौन कौन से एक्ट हैं, जैसे राइट टू एजुकेशन है दो हज़ार नौ, राइट टू एजुकेशन दो हज़ार नौ है, वगैरह वगैरह। ये चार चैप्टर आते हैं इस पूरे पूरे टॉपिक के अंदर। This lecture is presented by me, my name is Jatin Singla. देखिए, कोठारी एजुकेशन कमीशन से पहले पोस्ट इंडिपेंडेंस यानी कि आजादी के बाद जो पहला कमीशन बना था, मैंने आपको पिछली वीडियो में समझाया था, वो था Radha Krishnan commission. Radha Krishnan commission nineteen forty eight nineteen forty nine, ठीक है। पोस्ट इंडिपेंडेंस जो पहला एजुकेशन कमीशन बना था वो था Radha Krishnan commission nineteen forty eight nineteen forty nine. Radha Krishnan commission के बाद दूसरा जो कमीशन, मेजर कमीशन बना था वो था Mudaliar commission. Mudaliar commission Mudaliar commission ये बना था नाइनटीन फिफ्टी टू में। मुदलियार कमीशन सेकेंडरी एजुकेशन पे बेस्ड था। मुदलियार कमीशन जो था वो सेकेंडरी एजुकेशन पे बेस्ड था। राधा कृष्णन जो कमीशन था वो हायर एजुकेशन पे बेस्ड था। क्लियर होगी। उसके बाद तीसरा कमीशन बना that is known as Kothari commission, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरा कमीशन क्या बना? kothari commission, नाइनटीन सिक्सटी फोर से लेकर नाइनटीन सिक्सटी सिक्स तक। अब ये मैं आपको क्यों समझा रहा हूं, इसको समझने के लिए आपको पिछले कमीशन का पता होना जरूरी है। क्वेश्चन क्या आएगा? पोस्ट इंडिपेंडेंस, आजादी के बाद पहला कमीशन जो बनाया गया वो कौन सा था? राधा कृष्णन कमीशन। किसके ऊपर डिपेंड था? हायर एजुकेशन के ऊपर। उसके बाद मुदलियार कमीशन आया nineteen fifty two, secondary education commission, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि जो kothari commission है वो पोस्ट इंडिपेंडेंस यानी कि आजादी के बाद, पोस्ट इंडिपेंडेंस आजादी के बाद थर्ड मेजर कमीशन था। ये आपको याद रखना है, ठीक है, कि जो kothari commission था वो आजादी के बाद थर्ड मेजर कमीशन था, ये बात याद रखनी है। अब kothari commission के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, the Indian Education Commission, popularly known as Kothari Commission nineteen sixty four nineteen sixty six, was set up by the Government of India on July fourteen nineteen sixty four under the chairman of Doctor D S Kothari. Clear होगी बात। कहते हैं जी इंडियन एजुकेशन कमीशन, जिसे कोठारी एजुकेशन कमीशन भी कहा जाता है, ये चौदह जुलाई उन्नीस सौ चौसठ को बना था under the chairmanship of Dilip Daulat Singh Kothari, under the chairmanship of Daulat Singh Kothari, जो उस समय यू जी सी के चेयरमैन थे। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में क्लियर किया था। क्लियर है जी, ठीक है। इस कमीशन का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, आज kothari commission को पूरा डिटेल में खोल के पढ़ेंगे, ठीक है। The objective of the Kothari Education Commission was to examine the different aspect of the education system in India. Kothari education commission का जो मेन मकसद था, शिक्षा से जुड़े हुए जो अलग अलग हिस्से हैं, एस्पेक्ट है, टीचर ट्रेनिंग हुई, टेक्स्ट बुक हुई, ठीक है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन हुई, स्कूल्स कॉलेजेस का आर्किटेक्चर हुआ, ठीक है, जर्नल जो प्रॉब्लम्स आती हैं, वुमेन्स एजुकेशन हुआ, हर एक एस्पेक्ट के ऊपर एग्जामिन करना और एक रिपोर्ट देना सेंट्रल गवर्नमेंट को, ठीक है। इस कमीशन के अंदर टोटल सतारह मेंबर थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सतारह में से पांच मेंबर फॉरेनर थे, कोई यू के से था, कोई यू एस से था, कोई यू एस एस आर यानी कि रशिया से था, एक जापान से भी था, ठीक है, एक यूनेस्को से था। इस तरीके से टोटल सतारह मेंबर थे, जिसमें से पांच member they are the foreigners, ठीक है। अब ये क्यों जरूरी थे पांच मेंबर फॉरेनर्स, वो आगे जाके मैं आपको समझाऊंगा। The commission submit its report on the Indian education system on twenty ninth June nineteen sixty six. चौदह जुलाई उन्नीस सौ चौसठ को बना दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में, जिसमें सतारह मेंबर थे और दौलत सिंह कोठारी यू जी सी के चेयरमैन थे उस समय। और इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट उनतीस जून उन्नीस सौ छियासठ को भारतीय एजुकेशन जो मंत्रालय था उसके सामने रखी, ठीक है। The recommendation of Kothari commission education reforms become the part of national policy of education nineteen sixty eight. Very very important, ठीक है। भारत की जो पहली राष्ट्रीय शिक्षा नीति थी वो नाइनटीन सिक्सटी एट के अंदर आई थी। National policy on education nineteen sixty eight was the first education policy in India, all over India, okay. And these policies, National Policy on Education nineteen sixty eight was based on the Kothari Commission report, ठीक है। उन्नीस सौ अठासठ की जो पहली शिक्षा नीति थी देश की, वो kothari commission की रिपोर्ट पे बेस्ड थी। तो इसलिए हमें education, national education commission, national education policy nineteen sixty eight को भी आज डिटेल में देखेंगे। क्लियर होगी बात, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब देखो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि kothari commission से पहले राधा कृष्ण कमीशन आया, ठीक है, नाइनटीन फोर्टी एट से नाइनटीन फोर्टी नाइन तक, ओके।
और ये कमीशन जो था बेसिकली हायर एजुकेशन के ऊपर डिपेंड था। फिर हमारे पास मुदलियार कमीशन आया। मुदलियार कमीशन जो था वो नाइनटीन फिफ्टी टू में आया और बेसिकली सेकेंडरी एजुकेशन पे डिपेंड था। उसके बाद kothari commission आया। अब देखो kothari commission पिछले दो कमीशन से ज्यादा बेहतर क्यों था। राधा कृष्ण कमीशन ने एक एरिया पे फोकस किया, वो था हायर एजुकेशन। मुदलियार कमीशन ने एक पर्टिकुलर एरिया पे फोकस किया, वो था आपका सेकेंडरी एजुकेशन। लेकिन कोठारी एजुकेशन कमीशन जो था वो ऑल ओवर इंडिया हर एक एस्पेक्ट को छूता था। मतलब ना वो सिर्फ प्राइमरी के लिए था, ना सेकेंडरी के लिए था, ना हायर सेकेंडरी के लिए था, ना कॉलेजेस के लिए था, ये सब के लिए था, कॉम्प्रिहेंसिव था। इसलिए कोठारी एजुकेशन कमीशन को बाकी दो कमीशन से ज्यादा बेहतर माना गया। पहली बात क्लियर होगी, ठीक है जी। देखो ये वाला जो टॉपिक है ना, बच्चे पूछते हैं कि सर कहां से प्रिपेयर करें। स्ट्रिक्टली सुन लो, ये टॉपिक you जी सी के पेपर वन में आता है, ठीक है। सेकेंडरी एजुकेशन का टॉपिक है, यू जी सी के पेपर वन में आता है, पी सी एस में आता है, आई ए एस में आता है। सारा डाटा मैंने वहीं से प्रिपेयर किया है, लगभग दस से बारह वेबसाइट से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब kothari commission के यूनिक फीचर्स क्या थे? यूनिक का मतलब क्या है, ठीक है, ऐसे कोई चीजें जो आपको दूसरों से अलग बनाती हैं। पहले वाली रिपोर्ट भी एजुकेशन पे थी, ये भी एजुकेशन पे है, पर इसमें ऐसा क्या है जो इसको यूनिक बनाता है? सबसे पहला point, all the earlier commission did not deal with the education as a whole but focused attention on different level of education. इन्होंने क्या कहा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि kothari commission से पहले जो कमीशन बने उन्होंने एजुकेशन के अलग अलग लेवल पे फोकस किया, ना कि पूरी एजुकेशन के हर एक स्ट्रक्चर पे फोकस किया। बट this commission यानी कि Kothari commission was not limit its inquiry to specific sector और the aspects of the education but have a comprehensive review of the entire education system. कि जो kothari commission था उसने अपनी रिपोर्ट एक पर्टिकुलर दायरे तक लिमिट नहीं रखी, बल्कि एजुकेशन की एक कॉम्प्रिहेंसिव कंप्लीट रिपोर्ट दी, हर एक लेवल की एक रिपोर्ट दी। दूसरा इसका यूनिक फीचर क्या था? Another unique feature of the commission was its conviction that education is the most powerful instrument of national development. दूसरा इसका यूनिक फीचर क्या था कि जब ये रिपोर्ट तैयार करी गई तो इस रिपोर्ट की ओपनिंग लाइन में ही लिखा था कि जो एजुकेशन है वो एक इंस्ट्रूमेंट है नेशनल डेवलपमेंट, राष्ट्रीय विकास का। यानी कि ये रिपोर्ट राष्ट्रीय विकास को मद्देनजर रख के बनाई गई, लेकिन राष्ट्रीय विकास होगा किस रास्ते के थ्रू? वो होगा एजुकेशन के थ्रू। ठीक है, गांधी जी का जो वार्धा प्लान हमने करा था जाकिर हुसैन वाला, उसमें भी ये बात कही गई थी। तीसरा जो इसका यूनिक फीचर था, अभी मैंने आपको क्या बताया था कि kothari commission में सतारह मेंबर थे, पांच मेंबर जो थे वो बाहर से आए थे, बाकी जो हमारे पास बारह मेंबर के करीब बचे, ठीक है, वो एजुकेशन से डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर से जुड़े हुए थे। कोई एजुकेशनल के कल्चर से जुड़ा हुआ था, ठीक है, कोई एजुकेशन बैकग्राउंड से जुड़ा हुआ था, कोई एजुकेशन मैनेजमेंट से जुड़ा हुआ था, इस तरीके से। अब इसका फायदा क्या हुआ, देखिए, the international composition of the commission is also significant, कि भाई अंतरराष्ट्रीय लोग जो आपने कमीशन में लिए उसका भी अपना एक महत्व था, ठीक है। Education in India must necessarily emerge from Indian experience, thought, culture, local condition, ठीक है। भारत के अंदर जो एजुकेशन का मैप है वो भारतीय एक्सपीरियंस से, इंडिया की कल्चर से, इंडिया की जो लोकल कंडीशन है उससे प्रेरित होना चाहिए। But as education remains the common quest of mankind, लेकिन जो शिक्षा है वो हर एक इंसान के लिए कॉमन है, जैसे इंडिया के लिए, जैसे इंडिया के बाहर देश के लिए हर एक जगह शिक्षा होती है। It was found profitable to draw the experience and thinking of educationist and scientist from the other countries and to take advantage of the latest development in the educationally advanced countries. इसका मतलब क्या है कि जब हमने कमीशन बनाया सतारह बंदों का, पांच बाहर से लिए, बाकी जो बारह बंदे बचे वो भारतीय एक्सपीरियंस को जानते थे, कल्चर को जानते थे, लोकल कंडीशंस को जानते थे। लेकिन शिक्षा जो है हर कंट्री में होती है, तो हमने ऐसी कंट्रियों के एजुकेशन से जुड़े हुए महारथियों को जोड़ा जो हमसे ज्यादा डेवलप थी, जिनकी शिक्षा की नीति हमसे ज्यादा विकसित थी। तो अगर वो देश के एजुकेशन एक्सपर्ट हमारे कमीशन में आएंगे तो वो हमारे कमीशन के अंदर अपना एक एडवांस लेटेस्ट साइंटिफिक जो थॉट है, विचार है, उसको रख सकेंगे, ताकि हमारा एजुकेशन उन कंट्रियों के मुकाबले ज्यादा एडवांस हो सके, ये कहना चाहता है। तो ये तीन मेन फीचर थे, ठीक है। पहला कि भाई kothari commission ने होल एजुकेशन पे रिपोर्ट दी, दूसरा kothari commission एजुकेशन को नेशनल डेवलपमेंट से जोड़ता था, तीसरा kothari commission के अंदर अंतरराष्ट्रीय शिक्षा से जुड़े हुए जो लोग थे, जापान, यू एस एस आर, रशिया, यूनेस्को, उनके शिक्षाकारों को भी जगह दी गई थी। ये तीन मेन फीचर थे। क्लियर होगी बात। नेक्स्ट, अब रिपोर्ट क्या कहती है? Report of the commission has been appropriately entitled education and national development. कि kothari commission की जो रिपोर्ट थी उसका टाइटल क्या था, ठीक है। टाइटल का मतलब क्या है कि जैसे हम सबसे पहले ऊपर लिखते हैं, जैसे ये लिखा हुआ रिपोर्ट ऑफ the commission, ये टाइटल है कि भाई पूरे kothari commission के जो सबसे पहला टाइटल था वो क्या था, एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट, शिक्षा और राष्ट्रीय विकास। यानी कि वो कहना चाहते हैं राष्ट्र का जो विकास है वो शिक्षा से होकर गुजरता है।
कोई भी डेवलप्ड कंट्री उठा लो, ठीक है, मैं बात करता हूं दिल्ली मॉडल की, ठीक है, दिल्ली मॉडल की, मैं यहां किसी पर्टिकुलर सरकार को फेवर नहीं कर रहा, जस्ट समझाने की कोशिश है, ठीक है। इतिहास गवाह है कि अगर किसी सरकार ने दो मुद्दों पे पैसा खर्चा है, एक एजुकेशन और दूसरा हेल्थ, तो वहां के लोगों की प्रोडक्टिविटी, वहां के लोगों का आउटपुट बाकी देशों से बहुत ज्यादा रहा है। और यही दिल्ली मॉडल में हुआ, एजुकेशन और हेल्थ पे उन्होंने सबसे ज्यादा पैसा खर्चा, ठीक है। Next, the report is divided into four section, ठीक है। क्वेश्चन क्या बन सकता है कि kothari commission की जो रिपोर्ट थी वो कितने सेक्शंस में डिवाइड थी? It was divided in the four section. Section one, section one के अंदर deal with the general problem, कि एजुकेशन को डेवलप करने के लिए हमारे पास जनरल प्रॉब्लम क्या आती है, पैसे की जनरल प्रॉब्लम है, टीचर ट्रेनिंग की जनरल प्रॉब्लम है, आर्किटेक्चर की प्रॉब्लम है, ठीक है, लोग कम पढ़े लिखे हैं, these are the general problem. Section two deals with the education at different stages and in different sector. अब एजुकेशन से जुड़े हुए अलग अलग जो सेक्टर हैं उनमें क्या प्रॉब्लम है, एजुकेशन से जुड़े हुए अलग अलग सेक्टर कैसे हैं, जैसे किसी टीचर की ट्रेनिंग का क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, किसी स्टेट के पास पैसा कितना है, ठीक है, स्टेट और सेंटर के बीच में कोऑर्डिनेशन कितना है। सेक्शन थ्री क्या कहता है, deal with the implementation of the various recommendation and programs suggested by the commission. अब जो हमने यानी कि kothari commission ने रिकमेंडेशन दी है उसको इंप्लीमेंट कैसे किया जा सके। अगर आपने पिछली वीडियो देखी है कि भाई उसमें बहुत सारे ऐसे प्लान थे जो रिपोर्ट तो अच्छी थी पर वो इसलिए फेल होगी क्योंकि उसको इंप्लीमेंट करने का तरीका नहीं बताया गया था। तो इन्होंने थर्ड सेक्शन में अपनी रिकमेंडेशंस को किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सके और उनके लिए कौन सी प्रोग्राम्स या योजनाएं बनाई जा सके उसके ऊपर भी चर्चा करी। Section four consist of the supplementary papers. Supplementary papers का मतलब क्या होता है कि एक्स्ट्रा और हमें एजुकेशन को बढ़ाने के लिए और मिसलेनियस क्या चीजें करनी चाहिए। पॉइंट फोर आप इतना ही समझ लीजिए। तो kothari commission जो था उसकी रिपोर्ट का टाइटल क्या था, एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट, ठीक है। kothari commission की जो रिपोर्ट थी कितने सेक्शन में डिवाइड थी, चार सेक्शन में। Section one deal with the general problem, section two deal with the education at different stages in different sectors, section three deals with the implementation of various recommendation and the programs suggested by the commission. Next, अब देखिए kothari commission जो था वो मोटे तौर पर बाईस मेजर रिकमेंडेशन करता है, ठीक है, लगभग बाईस इसकी मेजर रिकमेंडेशन थी नाइनटीन सिक्सटी फोर से नाइनटीन सिक्सटी सिक्स के बीच में। आपको बाईस से बाईस नहीं याद रखनी, आपको ये आठ रिकमेंडेशन का सिर्फ हेडिंग याद रखना है कि what are the main recommendation. पहला, एजुकेशन एंड नेशनल ऑब्जेक्टिव, शिक्षा का राष्ट्रीय नजरिया क्या है, शिक्षा का राष्ट्र में स्थान क्या है।
इक्वालिटी ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी, किसी भी बंदे को कास्ट, सेक्स, लोकेशन, रंग, रूप, जात के आधार पर शिक्षा से वंचित नहीं रखा जाना चाहिए। यानी कि शिक्षा में हर एक को बराबर अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए। मैन है, वुमेन है, जनरल है, एस सी है, बी सी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। शिक्षा में सबका बराबर योगदान होना चाहिए। पॉइंट नंबर टू जो मेजर रिकमेंडेशन है। तीसरा, एजुकेशनल स्ट्रक्चर। एजुकेशनल स्ट्रक्चर क्या है? जैसे आगे चल के kothari commission एक रिकमेंडेशन करेगा ten plus two plus three कि भाई दसवीं के बाद दो साल प्लस वन प्लस टू और तीन साल की graduation, that is called educational structure. Primary education कितने की हो, कितने साल की हो, ठीक है, सेकेंडरी एजुकेशन कितने की हो, हायर सेकेंडरी कितने की हो, ये वगैरह वगैरह, ठीक है। Curriculum improvement, extra curriculum improvement में हम लोग को क्या क्या कदम उठाने चाहिए। Improvement in the method of teaching, ठीक है, टीच करने के मेथड में क्या इंप्रूवमेंट चाहिए, जैसे आजकल स्मार्ट क्लासेस चल गई, ठीक है। Quality of text book, text book के अंदर क्या क्वालिटी इंप्रूव करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा इमेजेस लगानी चाहिए, ठीक है, ठीक है, बच्चों को ज्यादा से ज्यादा इमेज से समझाना चाहिए। टीचर एजुकेशन, किसी टीचर को स्कूल या कॉलेज में एडमिट करने से पहले उसकी क्वालिफिकेशन तय होनी चाहिए कि भाई मिनिमम इतनी क्वालिफिकेशन वाला टीचर ही इतनी क्लास के बच्चों को पढ़ाएगा। स्टेटस ऑफ टीचर, टीचर की तनख्वाह कितनी होनी चाहिए, समाज में उसका स्टेटस क्या होना चाहिए, उसको क्या एक्स्ट्रा फैसिलिटीज मिलनी चाहिए। ये आठ मेजर रिकमेंडेशन थी। आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि भाई ये आठ मेजर रिकमेंडेशन है क्या। पूरा डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है, हमें आई ए एस का पेपर नहीं देना, ठीक है। There are twenty two major recommendation of the Kothari commission, ठीक है। One is called education and national objective, equality of education opportunity, educational structure, curricular improvement, improvement in the methods of the teaching, quality of the text book, teacher education and the status of the teacher in the society. Next, ये डिटेल में पढ़ना है, इसके ऊपर क्वेश्चन पक्का आएगा, डबल स्टार लगा लो। Three language formula, three language formula, ठीक है। अब देखो, India is a composition of different culture, different ethics and different languages, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि भारत विभिन्नताओं में भिन्नता है, एकता है, ठीक है, कि भारत में अलग अलग जात, रंग, रूप, कल्चर, संस्कृति, भाषाओं के लोग रहते हैं। तो इन सारे लोगों को अलग अलग कल्चर होने के बावजूद भी कैसे जोड़ा जा सके, वो जोड़ा जा सकता है किसके through? By the language only, ठीक है, बाय the language only. तो भाई kothari commission ने थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला दिया। Kothari commission and the language education intend for the adoption of the three language formula by the state government at the secondary stage. Kothari commission और जो भारत का भाषीय विभाग था वो ये चाहता था कि जो हमारी राज्य सरकार है वो सेकेंडरी लेवल पर थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला अडॉप्ट करे। अब थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला होता क्या है, बड़े ध्यान से सुनिए। देखो, भारत में दो हिस्से में डिवाइड कर लेते हैं, एक वो जो हिंदी स्पीकिंग एरिया है, यानी कि जो हिंदी बोलना चाहते हैं, और दूसरा जो नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया है। नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया मतलब जिनकी रीजनल भाषा अलग है, जैसे तमिल हो गई, तेलुगु हो गई, ठीक है। तो भारत को दो हिस्सों में बांट लिया, one is Hindi speaking, one is called non Hindi speaking. It intend to promote a modern Indian language which was preferably to be any South language apart from the Hindi and English in Hindi speaking states. ठीक है, अब ये क्या कह रहे हैं कि ऐसे स्टेट्स जहां पर हिंदी बोली जाती है वहां पर हिंदी हो प्लस इंग्लिश हो प्लस एक मॉडर्न लैंग्वेज होनी चाहिए जो कि साउथ से जुड़ी हुई हो, related to preferably from the south, ठीक है, साउथ से जुड़ी हुई भाषा, ठीक है। अब इन्होंने कहा कि जो नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया है, Hindi and English along with the regional language were to be the part of non Hindi speaking states in India. कि ऐसे राज्य जहां पर नॉन स्पीकिंग हिंदी है, नॉन स्पीकिंग एरिया का मतलब जहां पे अपनी कोई रीजनल लैंग्वेज होगी, जैसे पंजाबी हुआ, तमिल हुआ, तेलुगु हुआ, कि वहां पर रीजनल लैंग्वेज भी रखी जाए प्लस हिंदी भी रखी जाए प्लस साथ में कौन सी भाषा रखी जाए, इंग्लिश रखी जाए। हिंदी स्पीकिंग एरिया में हिंदी प्लस इंग्लिश प्लस एक मॉडर्न लैंग्वेज जो साउथ से जुड़ी हो, और नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया में रीजनल लैंग्वेज तो होएगी प्लस हिंदी होएगी प्लस इंग्लिश होएगी। इन दोनों में एक भाषा है, वो है हिंदी। तो हिंदी को हम एक तरीके से दोनों, यानी कि जो हिंदी स्पीकिंग एरिया है या जो नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया है, हिंदी को हम लोग एक तरीके से दोनों के बीच में कोऑर्डिनेट करने का काम बताएंगे कि हिंदी भाषा एक तरीके से पुल का काम करेगी हिंदी स्पीकिंग एरिया और नॉन हिंदी स्पीकिंग एरिया को आपस में जोड़ने के लिए। यह कहना था थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला में, ठीक है। Hindi was intended to be developed as a link language and as a medium of expression for the composition culture of India. Bharat का जो कंपोजिट कल्चर है उसको जोड़ने के लिए हिंदी भाषा होगी, ठीक है। अब आप आप अपने रीजनल स्टेट से बाहर जाइए, ठीक है, तो हम लोग ज्यादातर कौन सी भाषा बोलते हैं, हिंदी। तो Hindi is a linking language, ये इंटरलिंक करती है एक नॉन हिंदी स्पीकिंग और हिंदी स्पीकिंग बंदों को इकट्ठा करती है, ताकि हमारा जो कल्चर है वो किसी एक चीज पे आकर इकट्ठा हो सके, that is your language. I hope ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। The committee highlighted the advantage of the uniform education system. इन्होंने कहा कि पूरे भारत में एक एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए, अपनी मर्जी से ना हो, ठीक है, एजुकेशनल स्ट्रक्चर होना चाहिए थ्रू आउट the country. और वो एजुकेशन स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, ten plus two plus three, very very important. Tenth हो, टेंथ के बाद प्लस वन, फिर प्लस टू यानी कि दो साल के लिए हमारे पास ग्यारहवीं और बारहवीं रहेगी, उसके बाद मिनिमम थ्री इयर्स का क्या रहेगा, ग्रेजुएशनल कोर्स रहेगा। That is known as ten plus two plus three. Okay, was to be the pattern of education structure in India, कि पूरे भारत में यही एजुकेशन यानी कि यूनिफॉर्म का मतलब होता है एक साथ एक ही एजुकेशन का स्ट्रक्चर फॉलो किया जाए। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। kothari commission की जो रिपोर्ट थी ना, आगे चल के जो हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पढ़ेंगे अड़सठ, छियासी, kothari commission के अलग अलग रिपोर्ट के जो मुद्दे हैं वो अलग अलग ईयर्स में अडॉप्ट किए जाएंगे, आगे चल के देखेंगे। ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Commission highlight the need to increase the investment in education to reach a level of six percent of national income expenditure on the education. Commission चाहता था कि हम अपने शिक्षा के ऊपर, एजुकेशन का, शिक्षा के ऊपर जो खर्चा है वो ज्यादा करें। वो चाहता था कि हम पूरी अपनी नेशनल इनकम, ठीक है, राष्ट्रीय आय का छह परसेंट हिस्सा, टोटल नेशनल इनकम का छह परसेंट हिस्सा सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन के ऊपर खर्चा करें। Very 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 important question. Which commission recommend six percent of national income expenditure on the education? That is Kothari Commission. Clear होगी बात? ओके, नेशनल इनकम के बारे में कुछ और एक्स्ट्रा बातें बताऊंगा, पहले ये स्लाइड कंप्लीट कर लेते हैं। नेक्स्ट इनकी रिकमेंडेशन क्या थी? The need for the coordination between the states and the central government we also necessary for the development of the education. राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, जो कि शिक्षा के विकास और उसके उन्नति के लिए जरूरी है, ये कहा गया था इसके अंदर। इसलिए एजुकेशन को हम लोग कॉन्करेंट लिस्ट में रखते हैं। अब ये कॉन्करेंट लिस्ट क्या होती है भाई, ये आप लोग आपको सेकंड वीडियो में भी बताएं, थर्ड वीडियो में भी बताएं, ठीक है, कि एजुकेशन को किस लिस्ट का हिस्सा माना जाता है, कॉन्करेंट लिस्ट का हिस्सा माना जाता है। अब नेशनल इनकम जो है ना, ये एक बहुत बढ़िया टॉपिक है इकोनॉमी का, कुछ बातें एक्स्ट्रा बताता हूं। नेशनल इनकम यानी कि राष्ट्रीय आय, इंडिया में सबसे पहली बार जो नेशनल इनकम थी वो मेजर करी थी by the Dadabhai Naoroji, by the Dadabhai Naoroji. पहली बार राष्ट्रीय आय निकाली थी दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ छिहत्तर के अंदर। अपनी एक बुक लिखी थी, ठीक है, मैंने पिछली वीडियो में बताई है, Un British Rule, Un British Rule and Poverty in India, Un British Rule and Poverty in India, very important book, ठीक है। इस बुक के अंदर इन्होंने पहली बार जो है नेशनल इनकम के बारे में बात करी। तो क्वेश्चन आता है कि भारत में पहली बार राष्ट्रीय आय किसने निकाली? अठारह सौ छिहत्तर में दादा भाई नौरोजी ने। एक्स्ट्रा बात और क्या याद रखनी है, पहले समझना है फिर लिखना है। नेशनल इनकम पहले दो ऑर्गेनाइजेशन मिलके कैलकुलेट करती थी, पहले करती थी, एक थी सी एस ओ, एक थी N S S O. N S S O C S O क्या है? Central statistics office. C S O क्या है? Central statistics office. तो क्वेश्चन आता है कि भारत की नेशनल इनकम कौन कैलकुलेट करता था? C S O. N S S O क्या है? National sample survey organisation. National sample survey organisation. अब देखो, किसी की नेशनल इनकम, इतने बड़े देश की नेशनल इनकम निकालनी है तो आपको सैंपल यानी कि डाटा चाहिए। तो भाई नेशनल इनकम कैलकुलेट C S O करती थी, उसका जो डाटा प्रोवाइड करती थी कि हर एक घर में इतने लोग हैं, इतने बंदे हैं, वो कौन प्रोवाइड करती थी? एन एस एस ओ। ये पहले की बात है। लेकिन अब गवर्नमेंट ने C S O plus N S S O को मर्ज कर दिया। मर्ज मतलब इकट्ठा करके एक बना डाला, और आजकल ये बन गया एन एस ओ। एन एस ओ यानी कि national statistics office, national statistics office. तो क्वेश्चन आए, इंडिया में नेशनल इनकम कौन कैलकुलेट करता है, तो एट प्रेजेंट कैलकुलेट कर रहा है N S O, national statistics office. Clear होगी बात। दूसरी आखिरी बात, नेशनल इनकम जो है ना, अगर आपने इकोनॉमी पढ़ी हुई है, नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के अलग अलग मेथड होते हैं, ठीक है। जैसे कि होता है product method, one is called product method, okay, one is called product method plus one is called income method. India में प्रोडक्ट और इनकम मेथड का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन क्या आता है, which type of method is used in India to calculate the national income? That is the combination of product method plus income method. ज्यादा जानकारी हम लोग जब इकोनॉमी की वीडियोस करेंगे तब उसमें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। खैर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन लेते हैं जी। Which commission has explained about the placing mathematics as a compulsory subject up to the secondary? Triple star लगा लो, सीटेट के पेपर का क्वेश्चन है ये। इस कमीशन ने कहा कि सेकेंडरी तक, यानी कि सेकेंडरी लेवल तक, ठीक है, मैथ प्लस साइंस को कंपलसरी सब्जेक्ट बना दो, यानी कि सेकेंडरी लेवल तक हर एक बच्चे को मैथ और साइंस पढ़ना पड़ेगा। ये एक Recommendation थी kothari commission की। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। Kothari commission has explained about placing mathematics as a compulsory subject up to the higher secondary. Mathematics is helpful in mental development. Mathematics is science of calculation, space and measurement, magnitude and direction. इसमें कुछ नहीं याद रखना, बस आपको क्या याद रखना है कि भाई सेकेंडरी लेवल तक, ठीक है, किस कमीशन ने मैथ और साइंस को कंपलसरी सब्जेक्ट बनाने की Recommendation करी थी। This was done by the Kothari commission. Next, अगला क्या है? Policy recommend by the Kothari commission related to language. ठीक है, kothari commission ने अपनी पॉलिसीज के अंदर लैंग्वेज से जुड़ा हुआ कौन सा रिकमेंडेशन किया था? तो ये किया था three language formula. Important question, three language formula. Next, इस क्वेश्चन पे डबल स्टार लगा लो। सी टेट में आया है ये, यू जी सी में आया है एजुकेशन से जुड़े हुए, एच टेट में भी आया है। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? Equality of education opportunity is provided in the dash article of Indian Constitution. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत इक्वालिटी ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी की बात कही गई है? तो यह बात कही गई है आर्टिकल पैंतालीस के अंदर। Super important question. Under the which article of Indian Constitution talks about equality of educational opportunity? That is article forty-five. Article forty-five of Indian Constitution is a provision for free and compulsory education for all children until they complete the age of fourteen years. Article forty-five कहता है कि भारतीय संविधान के अंदर एक प्रोविजन रखा गया है, एक रूल रखा गया है, फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन दी जाए, यानी कि सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाए until he attained the age of fourteen, जब तक उसकी आयु कितने साल की ना हो जाए, चौदह साल तक की। वैसे हम पॉलिटी की वीडियो बनाएंगे, लेकिन पॉलिटी के अंदर पच्चीस पार्ट्स हैं। ठीक है, स्टार्टिंग में बाईस पार्ट्स थे, लेकिन बाद में तीन सब पार्ट ऐड हो गए, एट प्रेजेंट पच्चीस पार्ट्स हैं। पार्ट वन जो है वो आर्टिकल एक से लेकर चार तक कवर करता है। ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट वन जो है आर्टिकल एक से लेकर चार तक कवर करता है, जिसमें यूनियन एंड it's territories, ठीक है, केंद्र और उसके हिस्सों के बारे में बताया गया है। पार्ट टू जो है, ठीक है, ये समझाने के लिए जरूरी है, सिर्फ उतना ही समझाऊंगा जितना इस टॉपिक के लिए जरूरी है। पांच से लेकर ग्यारह तक के बारे में बात करता है। Part two of Indian Constitution talks about article five to eleven, ठीक है, जिसमें भारत की सिटीजनशिप यानी कि नागरिकता का रोल बताया गया है या नागरिकता के बारे में बताया गया है। ठीक है, पार्ट थ्री सबसे इंपॉर्टेंट, पार्ट थ्री, ठीक है, twelve to thirty five, article बारह से लेकर पैंतीस तक पार्ट थ्री में बताए गए हैं, जिसमें जिक्र किया गया है फंडामेंटल राइट्स का, मौलिक अधिकार जो हमने अमेरिका से बोरो किए हैं, उधार लिए हैं। ठीक है, अमेरिका के संविधान से उठाए, फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया गया। अब हमारे लिए जरूरी है पार्ट फोर। पार्ट फोर में आर्टिकल आते हैं छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, जिसको बोलते हैं D P S P, D P S P, directive principle of state policy.
Directive principle of state policies, यानी कि राज्य के नीति निर्देश के सिद्धांत। तो अब क्वेश्चन क्या आएगा, आर्टिकल पैंतालीस किसका हिस्सा होएगा? तो आर्टिकल पैंतालीस हिस्सा होएगा डी पी एस पी का, directive principle of state policies. Clear? तो क्वेश्चन कभी कभार क्या हो जाता है कि संविधान के किस पार्ट के अंदर इक्वालिटी ऑफ एजुकेशन और अपॉर्चुनिटी की बात करी गई है, part four directive principle of state policies, article thirty six to fifty one talks about the राज्य दे नीति निर्देशा दे सिद्धांत। आगे बढ़ते हैं, अगला question, ten plus two plus three year structure of education was proposed by, पता ही है आपको, ये प्रपोज किया गया एजुकेशन कमीशन नाइनटीन सिक्सटी फोर, जिसे kothari commission भी कहते हैं। क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन है जो आपको याद रखने हैं, ये मैंने किसी वेबसाइट से उठाए, मुझे बहुत अच्छे लगे। Who was the first chairman of University Grant Commission? U G C, जिसको बनाने की Recommendation राधा कृष्ण कमीशन ने करी थी। राधा कृष्ण कमीशन ने इसको बनाने की Recommendation करी थी। मौलाना अबुल कलाम आजाद को यूजीसी का पिता माना गया है, ठीक है, क्योंकि उस समय वो एजुकेशन मिनिस्टर थे भारत के, Maulana Abul Kalam Azad. Who was the first chairman of University Grant Commission? Professor S S Bhatnagar. Professor S S Bhatnagar. University Grant Commission was constituted on the recommendation. University Grant Commission को बनाने का Recommendation किसने किया? जैसे कि मैंने आपको बताया, देश के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट, देश दे पहले उपराष्ट्रपति या कह लो देश दे सेकंड राष्ट्रपति, पहले उपराष्ट्रपति ते देश दे सेकंड राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है, ठीक है, जिनके जन्मदिन पर पांच सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है। क्लियर? नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, ये बीएड के एंट्रेंस में आया था तो इसलिए ले लिया। In India constitution, in Indian constitution education, भारतीय संविधान के अंदर एजुकेशन किसका हिस्सा है? ये हिस्सा है जी कॉन्करेंट लिस्ट का, ठीक है। पिछली वीडियो में बताया था कि स्टेट लिस्ट होती है, एक यूनियन लिस्ट होती है जिसको सेंट्रल लिस्ट भी कहते हैं, एक कॉन्करेंट लिस्ट होती है। स्टेट लिस्ट जिसमें सारे उन शक्तियों का, प्रोविजंस का अधिकार है जो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती हैं। यूनियन लिस्ट वो है जिसमें उन सारी शक्तियों और प्रोविजन का अधिकार है जो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती हैं, जैसे रेलवे, ठीक है, जैसे फॉरेन अफेयर्स, ठीक है, जैसे करेंसी, ठीक है, जैसे अल्कोहल, ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट के अधिकार क्षेत्र में है। कंकरेंट लिस्ट होती है जिसमें स्टेट प्लस यूनियन दोनों मिलके काम करते हैं और एजुकेशन कॉन्करेंट लिस्ट का हिस्सा है, ठीक है। एक और चीज होती है जिसे बोलते हैं रेजिड्यू लिस्ट।
रेजिड्यू लिस्ट, संविधान में एक और लिस्ट होती है रेजिड्यू लिस्ट। रेजिड्यू लिस्ट क्या होती है कि भाई अगर ऐसी कोई मुद्दा निकल के आ जाए जो ना सेंटर का हिस्सा है, ना स्टेट गवर्नमेंट की स्टेट लिस्ट का हिस्सा है, ना यूनियन लिस्ट का हिस्सा है, ना कॉन्करेंट लिस्ट का हिस्सा है। अगर भविष्य में ऐसा कोई मुद्दा आ जाए जो ना यूनियन लिस्ट में है, ना सेंट्रल लिस्ट में है, स्टेट लिस्ट में है, ना कॉन्करेंट लिस्ट में है, तो उसे हम कौन सी लिस्ट में रखेंगे? Residue list. Example के तौर पर इंटरनेट, इंटरनेट तो रेजिड्यू लिस्ट के ऊपर भी यूनियन यानी कि सेंटर की ही चलती है, यूनियन गवर्नमेंट की ही चलती है। ये एक्स्ट्रा बातें याद रख लेना। Now will talks about the national policy, national education policy nineteen sixty eight based on the Kothari commission. ठीक है, ये फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी थी इंडिया के अंदर। ठीक है, first education policy was introduced in nineteen sixty eight based on the recommendation of the Kothari commission. Bharat की पहली शिक्षा नीतियां कब आई? नाइनटीन सिक्सटी एट के अंदर, जो कि kothari commission आया था nineteen sixty four to nineteen sixty six, उसके अंदर डिपेंड करती थी। अब इसने क्या कहा? Three language formula and developing regional language were among the significant policy objective. ठीक है, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला जो kothari commission ने दिया था, प्लस जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उनको डेवलप करना इस पॉलिसीज का मेन मुद्दा था। ये पॉलिसी एम्ड यानी कि उद्देश्य बनाती है for the creation of the centres of advance study and the cluster of centres, कि ऐसे सेंटर बनाए जाएंगे जहां एडवांस स्टडी कराई जाएगी और इसके अलावा ऐसे सेंटर्स का निर्माण करे जो क्लस्टर के रूप में काम करे। क्लस्टर्स के रूप का मतलब जहां पर मल्टीपल अलग अलग एजुकेशन से जुड़े हुए एस्पेक्ट को काम करवाया जाए, साइंस से जुड़े हुए, मैथ से जुड़े हुए, आर्ट से जुड़े हुए, कल्चर से जुड़े, that is known as the cluster of the centres. ठीक है, the policy was also proposed that considerable care should be taken while establishing new universities. National education policy nineteen sixty eight कहती है कि हमें एक अच्छा कंसिडरेबल, ठीक है, ध्यान रखना होगा कुछ बातों का जब हम न्यू यूनिवर्सिटीज को एस्टेब्लिश करेंगे। It also asked to develop also asked to develop the correspondence and a part-time higher education course on a large scale. Correspondence study को बढ़ावा दो, पार्ट टाइम हायर एजुकेशन को बढ़ावा दो ऑन लार्ज स्केल पे, मतलब जो बंदे पार्ट टाइम एजुकेशन करना चाहते हैं या जो बंदे कॉलेज स्कूल ज्वाइन नहीं कर सकते, ठीक है, कॉरेस्पॉन्डेंस के बेस पे स्टडी करना चाहते हैं, उसको लार्ज स्केल पे जो है बढ़ावा देना है। Target was set to reach the national education expenditure to six percent of Indian national income. ये kothari commission से आया, ठीक है। तो भाई नेशनल एजुकेशन पॉलिसीज नाइनटीन sixty eight के ऊपर क्वेश्चन क्या आएगा? ये पहली एजुकेशन पॉलिसी थी।
इसने kothari commission की कौन कौन सी बातों को अडॉप्ट किया? थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला और as well as six percent, ठीक है, खर्चा जो है नेशनल इनकम का वो करना है, ठीक है। इन बातों को ध्यान रखा, इसमें कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ ये क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी कौन सी थी। नेक्स्ट कुछ और बातें, ठीक है, national education policy nineteen eighty six, अब ये नाइनटीन एटी सिक्स है। It introduced the concept of national system of education which implies that up to a given level all students irrespective of caste, creed, location or sex have access to education of comparable quality. National education policy nineteen eighty six यानी कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी आ गई है। इसमें कहा गया कि एक ऐसा एजुकेशन सिस्टम बनाओ कि भारत का हर एक बच्चा इररिस्पेक्टिव, यानी कि अगर हम उसकी कास्ट भूल जाएं, लोकेशन भूल जाएं, सेक्स भूल जाएं, एक पर्टिकुलर लेवल तक उसे एक क्वालिटी एजुकेशन दी जा सके, ठीक है, कि मतलब हर एक भारत के बच्चे को ना उसकी कास्ट देखो, ना सेक्स देखो, ना रंग रूप देखो, एक लेवल तक की मुफ्त और लाजमी शिक्षा दी जाए, ठीक है। It emphasize a common educational structure ten plus two ten plus three. अब ये kothari commission ने कहा था, लेकिन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी नाइनटीन sixty eight में इसको अडॉप्ट नहीं किया गया था, ये अडॉप्ट किया गया नेशनल एजुकेशन पॉलिसी नाइनटीन eighty six के अंदर। क्लियर होगी बात, ठीक है, by the Kothari commission recommendation, ठीक है। It calls for the development of autonomous autonomous colleges. Autonomous colleges क्या होते हैं? Who have a power to take their decision on, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੇ ਆਪਦੇ डिसीजन ਆਪ ਲੈਣ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਲਜ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਫ੍ਰੀਲੀ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾ ਸਕਣ, ठीक है, ना सिर्फ कॉलेज एज वेल एज क्या डिपार्टमेंट। क्लियर होगी। It gives a push to the open university system, very very important. पहली बार किस शिक्षा नीति के अंदर ओपन यूनिवर्सिटीज का मुद्दा उठाया गया था, और भारत की सबसे बड़ी ओपन यूनिवर्सिटी कौन सी है? IGNOU, Indira Gandhi National Open University, Delhi. Clear. Next, अगला, It also introduce the idea of rural universities. Important है कि शिक्षा नीति के अंदर रूरल यूनिवर्सिटी को इंप्लीमेंट करने के लिए कहा गया था, ठीक है। A national research foundation was proposed to fund all the research programs. एक हम लोग फंड बनाएंगे, फंड का मतलब क्या होता है? कॉमन अकाउंट, जिसमें वो सारा पैसा होगा जो सिर्फ और सिर्फ शिक्षा में जुड़े हुए रिसर्च प्रोग्राम्स है, ठीक है। जैसे हमारे पीएचडी स्कॉलर्स होते हैं, वो रिसर्च करते हैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर, कि एक ऐसा कॉमन अकाउंट बनाओ, फंड बनाओ जिसमें वो सारा पैसा रखा जाए जिसको सिर्फ रिसर्च के लिए इस्तेमाल किया जा सके। Policy recommends that the institutions of national importance like U G C, N C E R T, N I E P A, A I C T E, I C A R, I M C, et cetera will be strengthened to enable them to give shape of the national system of education.
देखिए, जो national policy of education nineteen eighty six थी वो चाहती थी कि शिक्षा को फ्री किया जाए। फ्री का मतलब ऐसे नहीं कि इसके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शन है वो हटा दो, हर एक को अपना अधिकार दो ताकि अपने अकॉर्डिंग ये काम कर सके। ठीक है, क्लियर। जैसे कि उन्होंने कहा कि यूजीसी है, इसको ज्यादा पावर दो। यूजीसी यानी कि university grant commission, N C E R T, national council of education research and training, ठीक है, नेपा यानी कि N I P A, national institution of education planning and administration, national institution of education planning and administration, I C A R, Indian council of agriculture and research, I M C क्या हो गया? आईएमसी का मतलब है इंटीग्रेटेड मार्केट कम्युनिकेशन, यानी कि इस तरीके की संस्थाएं बनाओ जो अपना काम खुद देख सके और भारत की एजुकेशन को अलग अलग फील्ड के अंदर शेप दे सके। क्लियर हो गई बात? अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन देने वाला हूं, दस क्वेश्चन जो अभी तक की पिछली तीन वीडियो, ये चौथी वीडियो है, इसके एमसीक्यू साथ के साथ करवा दिए। अभी तक की जो पिछली तीन वीडियो है उसके ऊपर दस से बारह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका जवाब आप दोगे, मैं तीस सेकंड के बाद स्लाइड आगे कर दूंगा। Who among the following set the Calcutta Madrasa in seventeen eighty one? निम्नलिखित में से किसने सबसे पहली बार कलकत्ता मदरसे की स्थापना करी थी सतारह सौ इक्यासी के अंदर? Option A Warren Hastings, option B Jonathan Duncan, option three Lord Wellesley and option four Sir Charles Wood. Next question, who among the following who among the following was the founder of Sanskrit College at Banaras? निम्नलिखित में से किसे संस्कृत कॉलेज जो बनारस खोला गया था उसका जनक माना गया है? Warren Hastings, Jonathan Duncan, option C Lord Wellesley, option four Sir Charles Wood. Next question, which of the college in India was set up by Lord Wellesley for the training of the civil servants of the company in the vernacular language and customs of India? निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा कॉलेज था जो लॉर्ड वेल्सली के द्वारा ओपन किया गया सिविल सर्वेंट्स की ट्रेनिंग के लिए जो इंग्लैंड से आएंगे, ठीक है, और उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी भारत की वर्नैकुलर क्षेत्रीय भाषाओं की, कस्टम और भारत के रीति रिवाज की। ठीक है, कॉलेज का नाम क्या था? East India College, Punjab National College, Fort William College और संस्कृत कॉलेज। नेक्स्ट देखते हैं जी, Which of the following college in England was established to impart training to the civil servants? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कॉलेज था जिसे इंडिया से शिफ्ट करके इंग्लैंड ले आया गया ताकि वहां पर सिविल सर्वेंट्स को ट्रेनिंग दी जा सके? East India College, Punjab National College, Fort William College and Imperial College. आपको इसका जवाब देना है। Next question, Which of the following British Act provide for a annual expenditure for the revival and the promotion of literature and the encouragement of the learned native India for the introduction and the promotion of the knowledge of the science among the inhabitants of the British territories? निम्नलिखित में से किस एक्ट के तहत भारत के अंदर लिटरेचर, साइंस और अन्य सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए पहली बार बजट रखा गया, खर्चा किया गया? क्या वो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट उन्नीस सौ चार था, या सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन उन्नीस सौ सतारह था, या हंटर एजुकेशन कमीशन अठारह सौ बयासी था, या चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह था? नेक्स्ट, अगला question, it is considered as the Magna Carta of English education in India. इसे भारत के अंदर इंग्लिश एजुकेशन का मैग्ना कार्ट कहा जाता है। दूसरा, it declared the aim of government's education policy was the teaching of western education. इसने डिक्लेयर किया कि भारत में गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है वो वेस्टर्न एजुकेशन को टीच करना है। इनमें से कौन सी बात Sir Charles Wood dispatch policy जो कि अठारह सौ चौवन में आई थी उसके बारे में सही है? ऊपर में से लिखी हुई कौन सी दो बातों में से निम्नलिखित बात सही है? क्या ओनली वन क्लियर है, या ओनली टू सही है, या दोनों सही है, या डी दोनों में से कोई सही नहीं है? Next, which of the following plan और scheme of modern education associated with Zakir Hussain committee? निम्नलिखित में से कौन सी योजना और स्कीम जो थी आधुनिक शिक्षा से जुड़ी हुई थी जो कि जाकिर हुसैन कमेटी के द्वारा दी गई थी? Hunter education commission, Wardha scheme of basic education, Sargent plan of education. ये पहली तीन वीडियो के मेन क्वेश्चन है। Next, which of the following act, plan, scheme, commission of British the introduction of universal free and compulsory education for the children between ages of six and fourteen? निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटिश एजुकेशन यानी कि ब्रिटेन सरकार के द्वारा बनाया गया प्लान था जिसमें यूनिवर्सल यानी कि छह से लेकर चौदह साल तक को के बच्चे को फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन की पहली बार बात करी गई थी? Sargent plan of education, Wardha scheme of basic education, Indian university act उन्नीस सौ चार, हंटर एजुकेशन कमीशन अठारह सौ बयासी अठारह सौ तिरासी। Next, which of the following act, plan, scheme, commission of British recommend a twelve year school course after passing the intermediate examination rather than the matriculation? ठीक है, इसके लिए क्या हंटर कमीशन था, या इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट था, या सारगेट प्लान था, या सैडलर कमीशन था? Next, Which of the following act, plan, scheme, commission of British increase the university control over the private colleges by laying down the strength conditions of the affiliation and periodically inspection by the syndicate? निम्नलिखित में से किस एक्ट के द्वारा यूनिवर्सिटीज का कॉलेजेस और उससे जुड़े हुए एफिलिएटेड कॉलेजेस के ऊपर कंट्रोल बढ़ा दिया गया? ठीक है, क्या वो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट उन्नीस सौ चार था, सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन उन्नीस सौ सतारह था, हंटर एजुकेशन कमीशन था या यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन था? I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एजुकेशन की चार वीडियो हो गई, अस्सी परसेंट एजुकेशन पॉलिसी समाप्त है। ठीक है, अब जो पांचवी वीडियो है वो मैं कुछ दिन रुक के लेके आऊंगा, अगर आप लोग कहोगे तो मैं जल्दी ही ले आऊंगा। ठीक है, कमेंट बॉक्स में बता देना, क्योंकि वो आखिरी वीडियो होगी एक घंटे की एजुकेशन पॉलिसी उसके बाद समाप्त हो जाएगी। Till then, thank you so much.